Welcome to CARB ACADEMY. और आज की क्लास में क्लास सातवीं का Ganit Prashnavali 5.2 को सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम लोग 5.1 को सॉल्व किए थे, लेकिन हमारे बहुत सारे बच्चों का कमेंट आते रहता है कि सर 5.2 हमें बहुत ही कठिन लगता है, इसे बहुत ही आसान मेथड से बताने की कोशिश करिएगा। तो मैं आपको बातों से बिल्कुल सहमत हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि बिना कंसेप्ट थ्योरी के पढ़े ही अब Prashnavali 5.2 जो 5.2 है डायरेक्ट बनाइएगा तो आपको कठिन लगेगा ही लगेगा, क्योंकि थोड़ा सा है इसमें कंसेप्ट पढ़ने के लिए। ठीक है, तो पहले आप लोग को थ्योरी कंसेप्ट जो है ना उसी को पढ़ा देता हूँ, उसके बाद हम Prashnavali 5.2 को क्वेश्चन को इसी क्लास में सॉल्व करा देंगे। ठीक है, तो, तो आप लोग तैयार हो? थ्योरी पढ़ा दें? चलिए, जब आप लोग तैयार हो तो मैं आप लोग को थ्योरी पढ़ा ही देता हूँ। ठीक है, सबसे पहले इसको हम हटा लेते हैं, आपको थ्योरी पढ़ाते हैं। थ्योरी दो पढ़ना है बस। पहला कंसेप्ट ये है कि तिर्यक छेदी Rekha द्वारा निर्मित कोण। हेडिंग डालिए, हेडिंग डालिए, तिर्यक तिर्यक छेदी Rekha द्वारा निर्मित कोण। ठीक है, तिर्यक छेदी Rekha द्वारा निर्मित कोण। इसमें देखिए मेरे भाई, इसमें क्या है कि तिर्यक छेदी Rekha. अब आपको अगर सर तिर्यक छेदी Rekha है क्या, तो देखो ये सारे जो Prashnavali 5.2 का प्रश्न जो भी मिलेंगे वो सारे हमारे समांतर Rekha जो होता है ना, आप जानते होंगे। ये देखिए समांतर Rekha है, इसका नाम एल दे दीजिए और इसका नाम एम। एल और एम जो है ना एक समांतर Rekha है। अब इसी समांतर Rekha पर हमारा ये तिर्यक छेदी Rekha आता है। ठीक है, ये देखिए तिर्यक छेदी Rekha आ गया। ठीक है, इसका नाम हम टी दे देते हैं। अब जैसे मैंने ये तिर्यक छेदी Rekha यहाँ पर दिया ना, यहाँ से हमारा कोण बनना शुरू हो जाता है। कैसे, देखो सबसे पहले यहाँ पर जैसे मैंने किया तो एक यहाँ पर कोण बन गया, एक यहाँ कोण बन गया, दो को बन गया, एक यहाँ बनेगा और एक यहाँ बनेगा। देखो चार कोण बन गया, और चार कोण यहाँ भी बनेगा। ये देखो चार कोण यहाँ भी बन गया।
कितना बना? चार। अब इन्हीं चार चार यानी आठ कोण को हम लोग को सीखना होता है, इसका नाम क्या है, ठीक है, कौन सा इसमें अंतः कोण है, कौन सा बाहरी कोण है, कौन सा संगत कोणों का युग्म है, कौन एकांतर कोण है, कौन तिर्यक छेदी Rekha द्वारा एक ही बने, एक ही द्वारा, एक तिर्यक छेदी Rekha द्वारा एक ही तरफ बने गए अंतः कोण कौन है, ठीक है। मतलब बहुत सारे कंसेप्ट इसमें पढ़ना है, छिपा हुआ है, ठीक है, उसी को हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ना इसका नाम देते हैं, जो आठ कोण बना है इसका नाम देते हैं कोण एक, इसका नाम देता हूँ दो, इसका नाम तीन, इसका नाम चार, इसका नाम पाँच दे दीजिए, इसका छः दीजिए, इसका सात और इसका आठ, सबका नाम दे दिए। अब हम अपना कंसेप्ट पढ़ते हैं यहाँ से। नंबर वन, नंबर वन है कि अंतः कोण किसको कहते हैं। अंतः कोण, अंत से आपको क्या लग रहा है? अंदर की तरफ, ठीक है, अंतः कोण। तो इसमें देखो अंतः कोण, ये दो लाइन है ना, इन दोनों लाइन के अंदर कौन कौन है देखो तो, तीन है, चार है, पाँच है, छः है। तीन चार पाँच छः जो कोण है ना अंदर है, इसी को हम अंतः कोण बोलते हैं। तो अंतः कोण में कोण तीन, कोण चार, कोण पाँच, कोण छः हो गया, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। चलिए अब इसके बाद बाहरी कोण होता है, जिसको हम हिंदी में बाह्य कोण बोलते हैं। बाह्य कोण, ठीक है, बाह्य मतलब बाहरी, बाहर के तरफ कौन कौन सा कोण बन रहा है देखो तो, अंदर वाला नहीं बल्कि बाहर वाला। तो एक है, दो है, सात है और आठ है। लिख दो, एक है, दो है, सात है और आठ है। ये हमारा बाहरी वाला कोण है। अब चलिए संगत कोणों के युग्म कौन कौन है। तीसरा, संगत कोणों के, संगत कोणों के युग्म, युग्म कौन कौन है भाई। अब देखो संगत कोण, संगत कोण किसको बोलते हैं भाई। देखो ये जो हमारा कोण एक है, ये कोण पाँच का संगत कोण है। ये जो कोण तीन है, ये सात का संगत कोण है। ये दो कोण छः का संगत है, ये चार, ये आठ का संगत है। कहने का मतलब है कि संगत कोण का मतलब होता है कि एक कोण हमने लिया ना, एक कोण छोड़ करके उसका अगला कोण लेंगे। तो एक और पाँच क्या है, संगत कोण। लिखेंगे कोण एक और कोण पाँच, ये क्या है? संगत है। उसके बाद ये कोण दो और छः, ये भी संगत है। कोण दो और कोण छः, ये भी संगत है। उसके बाद कोण तीन और सात, क्योंकि बीच में छोड़ देंगे, कोण तीन और सात ये भी संगत है। कोण तीन और सात ये संगत है। उसके बाद चार और आठ ये भी संगत है। कोण चार और आठ ये भी हमारा संगत कोण है। समझ में आ गया संगत कोण किसको बोलेंगे? चलिए उसके बाद एकांतर कोण सीखेंगे। एकांतर कोण देखिए, लेकिन एक बात बताते हैं, एकांतर कोण दो तरीका होता है, एक एकांतर अंतः कोण होता है और एक बाह्य कोण होता है। तो मैं पहले यहाँ पर छूट गया लिखना, एकांतर अंतः कोण, एकांतर के बाद अंतः पढ़ना है, उसके बाद कोण, ठीक है। अपने कॉपी में एकांतर फिर अंतः फिर कोण लिखिएगा। एकांतर अंतः कोण का मतलब है, इसमें मतलब किसको बोलते हैं एकांतर अंतः कोण? एकांतर अंत, अंत मतलब अंदर में ही देखना है। तो देखो ये जो तीन है और जो छः है, पहले तो ये कोण और ये कोण एकांतर होता है, मतलब एक लेफ्ट साइड का और एक राइट साइड का। देखो एक बाएं तरफ है एक दाएं तरफ, तो ये वाला और ये वाला क्या है, एक लेफ्ट एक राइट, इसको बोलते हैं एकांतर। तो तीन और छः क्या है, एकांतर। कोण तीन और छः ये एकांतर कोण है, एकांतर। उसके बाद चार और पाँच भी है, कोण चार और पाँच ये हमारा एकांतर कोण है, ठीक है। अंत में था इसलिए मैं अंदर में ही देखा हूँ, अब बाहरी वाला देखेंगे एक बार। पाँच नंबर एकांतर बाह्य कोण। अब बाहर वाला देखेंगे, बाहर वाला कौन कौन सा है भाई? तो कोण एक कोण आठ का हो जाएगा, ठीक है, एक लेफ्ट का एक राइट का। कोण दो सात का, कोण एक और कोण आठ एकांतर बाह्य कोण है, और कोण दो और सात, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। छः नंबर तिर्यक तिर्यकछेदी Rekha के तिर्यकछेदी Rekha के एक ही तरफ एक ही तरफ बने अंतःकोणों के युग्म, एक ही तरफ, ठीक है। देखो तो तिर्यक छेदी Rekha के एक ही तरफ अंतःकोण, एक ही तरफ, तो कोण तीन और पाँच ये क्या है, एक ही तरफ अंतःकोण है। कोण चार और छः एक ही तरफ है, तो ये हो जाएगा कोण तीन और कोण पाँच हो जाएगा, कोण चार और छः हो जाएगा। ये कंसेप्ट आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। और दूसरा कंसेप्ट ये है, वो भी मैं आप लोगों को पढ़ा ही देता हूँ, ठीक है। उसके बाद प्रश्नावली को बनाते हैं। ये देखो, ये बहुत ज़रूरी है, तीन है, इनको याद कर लो। यदि दो समांतर रेखाएं किसी तिर्यक छेदी Rekha द्वारा काटी जाती है तो संगत कोणों का युग्म प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। कहने का मतलब होता है कि दो समांतर Rekha, ये देखो दो समांतर Rekha है, ठीक है, ये दो क्या है, समांतर Rekha है, एल और एम। एक तिर्यक छेदी Rekha यहाँ पर कट कर दिया, ठीक है, तो बोला है काटी जाती है तो संगत कोण प्रत्येक युग्म में, प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। जो संगत कोण होगा ना वो क्या होगा, वो बराबर होता है, ठीक है। संगत कोण क्या होता है, बराबर होता है। यदि दो समांतर रेखाएं किसी तिर्यक छेदी Rekha द्वारा काटी जाती है, ये देखो अब ये एल और ये एम, ये तिर्यक छेदी Rekha कट कर दी, तो अंत एकांतर कोणों का प्रत्येक युग्म समान होता है। जो अंत एकांतर कोण जो होता है ना, ये और ये, ये भी इक्वल होता है, ठीक है। यदि दो समांतर रेखाएं किसी एक तिर्यक छेदी Rekha द्वारा काटी जाती है, पहले बना लेते हैं, एक तिर्यक छेदी Rekha कट कर दी, इसका नाम टी, तो तिर्यक छेदी Rekha के एक ही तरफ से बने गए अंतःकोणों का युग्म समपूरक होता है। देखो ये Rekha और ये गया, कट किया तो एक और एक और ये और ये, जब देखो इन जो Rekha का एक ही तरफ बोला है, इसको और इसको लेंगे, मान लो ये एक्स है और ये वाई है, तो दोनों कोणों का योग जो ना जब जोड़ेंगे, दोनों कोणों का जब योग करेंगे तो एक सौ अस्सी होना चाहिए। यदि एक सौ अस्सी हो जाएगा तो उसको हम बोलेंगे, नहीं तो नहीं बोल सकते, ठीक है, संपूरक। तो अब हम प्रश्नावली को बनाएंगे, वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन मिलेगा तो आप लोग अपने आप नॉलेज हो जाएगा, ज़्यादा मेरे को बताने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। आइए Prashnavali 5.2 का पहला प्रश्न।
निम्नलिखित कथनों में प्रत्येक के उपयोग किए गए गुणधर्म का वर्णन कीजिए। अच्छा, सिर्फ यहाँ पर गुणधर्म का वर्णन करना है, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये प्रश्न दिया है, यदि ए समांतर है बी तो कोण एक बराबर है कोण पाँच का। आइए देखते हैं, इसका वर्णन करते हैं पहला प्रश्न को, ठीक है। सबसे पहले जो दिया है ना उसको लिख लेते हैं। दिया है, क्या दिया है कि ए समांतर है बी तो कोण एक बराबर है कोण पाँच के, ठीक है। ये हमें ऑलरेडी दिया हुआ है। अब देखो तो यहाँ पर जो कोण एक और कोण पाँच के बराबर है, ये कोण एक है और एक कोण पाँच है, तो ये कौन सा कोण है? ये संगत कोण है। क्या है? संगत कोण, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया है ना संगत कोण में। देखो संगत कोण, देखो संगत कोण क्या होता है? कोण एक और एक पाँच, एक को छोड़ करके, तो यहाँ भी देखो एक को छोड़ करके ये वाला, तो संगत कोण क्या होता है? बराबर होता है। कोण एक और पाँच क्या है? बराबर, यानी संगत कोण है। इसको मैं बोल सकता हूँ ये क्यों बराबर है भाई? संगत कोण है। बस इसको वर्णन ही तो करना है, वर्णन का मतलब होता है इसका तारीफ करो, ये क्यों ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो ये संगत कोण है इसलिए बराबर है। अब यहाँ पर इसका शर्त लिखेंगे, क्योंकि क्योंकि यदि, जो मैंने तीन पढ़ाया ना वही सेम चीज़ है, यदि दो समांतर, यदि दो समांतर <coughs> सॉरी यार बीच बीच में आप लोग को डिस्टर्ब किया, दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यकछेदी तिर्यकछेदी Rekha प्रतिच्छेद करती है प्रतिच्छेद करती है तो तो संगत कोण क्या होता है? बराबर होता है। संगत कोण बराबर होते हैं। बस आपको इसी को लिख देना है, ठीक है। समझ में आया? किसी को कोई डाउट तो नहीं है? चलिए अब दूसरा इसका प्रश्न देखते हैं क्या है। दूसरा है कि यदि कोण चार बराबर है छः के तो क्या ए समांतर है बी का? आइए चेक करते हैं। सबसे पहले इस प्रश्न को बनाने के लिए जो दिया रहता है उसको लिख लिया करो।
दिया है कि कोण चार बराबर है कोण छः के, ठीक है, कोण चार बराबर है छः के, इसलिए इसलिए दिया गया है ये भी ये समांतर होगा बी के, ठीक है। अब ये क्यों है, कोण चार छः के बराबर क्यों है भाई? ये चार और छः ये क्या है, एकांतर कोण है। अभी आपको मैंने पढ़ाया था ये वाला कोण और ये वाला कोण एकांतर होता है जो बराबर होता है, ठीक है। तो बोल देंगे इसलिए बराबर है क्योंकि एकांतर कोण है। अब इसका थोड़ा तारीफ कर देते हैं, वर्णन करते हैं, ठीक है। लिखेंगे क्योंकि यदि दो दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक छेदी Rekha तिर्यक छेदी Rekha प्रतिच्छेद करती है तो एकांतर कोण क्या होता है, बराबर होता है। बस इसी शर्त को लिख देना है, एकांतर कोण बराबर होते हैं, ठीक है। चलिए तीसरा, तीसरा क्या दिया है, कोण चार और पाँच एक सौ अस्सी के बराबर है दिया है, पहले लिखेंगे दिया है कोण चार प्लस कोण पाँच बराबर एक सौ अस्सी, इसलिए ए समानांतर है बी के। ये क्यों है भाई? क्योंकि तिर्यक Rekha एक ही तरफ बने कोण क्या होता है, एक सौ अस्सी होता है। इसका शर्त लिखेंगे, इसलिए दोनों का योग एक सौ अस्सी है कि तिर्यक Rekha के तिर्यक Rekha के एक ही तरफ एक ही तरफ बने अंतःकोण है। देख लो चार और पाँच एक ही तरफ होगा और अंत में होगा, मतलब अंदर में। चार और पाँच एक तरफ है और दोनों अंदर है। यहाँ इसका वर्णन करेंगे, क्योंकि यदि दो समांतर रेखाओं दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक छेदी कोई तिर्यक छेदी Rekha प्रतिच्छेद करती है तो तिर्यक Rekha तो तिर्यक Rekha के एक ही तरफ एक ही तरफ बने अंतःकोण समपूरक होते हैं। समपूरक का मतलब 180 डिग्री समपूरक होते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। ये था आपका पहला प्रश्न जो कि बहुत ही आसान है यदि आप अच्छे से पढ़ोगे तो। ठीक है, चलिए इसका दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या है। आकृति में निम्नलिखित की पहचान कीजिए। संगत कोणों का युग्म, यहाँ पर संगत कोण कौन कौन है, अंतः एकांतर कोण का युग्म कौन कौन है, तिर्यक छेदी Rekha के एक तरफ बने अंतः कोण का युग्म कौन कौन है, बस आपको पहचानना है। ठीक है, तो मैं पहला प्रश्न को बनाता हूँ। ठीक है, क्या बोला है, संगत कोणों का युग्म लिखना है। लिखेंगे संगत कोणों के संगत कोणों के युग्म। संगत कोण कौन कौन है भाई? संगत कोण देखो, संगत कोण आपको पहले ही पढ़ाया हूँ मैं। देखो संगत कोण कौन कौन है, कोण एक और पाँच, कोण दो छः, तीन सात, चार आठ, बस लिख देना यहाँ पर। ठीक है, आइए तो हमारा हो जाएगा एक पाँच हो जाएगा, यहाँ से चार आठ हो जाएगा, ठीक है, दो छः हो जाएगा, तीन सात हो जाएगा। ठीक है, लिखेंगे कोण एक, कोण एक पाँच, ठीक है, एक ये हो गया। उसके बाद चार और आठ हो जाएगा संगत कोण में, चार और आठ हो गया, एक तीन और सात हो जाएगा, कोण तीन कोण सात हो जाएगा, कोण दो छः हो जाएगा, कोण दो कोण छः हो जाएगा। ठीक है, चलिए पहला हो गया। दूसरा अंतः एकांतर कोण लिखना है। अंतः अंतः एकांतर, अंतः एकांतर कोण। एकांतर कोण कौन कौन होता है भाई? तो देखो जो तीन है और ये पाँच है, क्या है? एकांतर है। दो और आठ क्या है? एकांतर है। और ये भी अंतः बोला है तो सिर्फ अंदर का ही देखेंगे, तो लिखेंगे कोण तीन और कोण पाँच, ये क्या है? एकांतर है। और क्या है? दो और आठ, कोण दो कोण आठ, ये क्या है? एकांतर। ठीक है, समझ में आ गया? दो और आठ क्या है? एकांतर है। चलिए तीसरा, तिर्यक छेदी Rekha के एक तरफ बने अंतःकोणों का युग्म। देखो एक तरफ, तो एक तरफ वाला क्या है? एक तरफ वाला हो जाएगा हमारा कौन कौन होगा मेरे भाई? एक तो होगा तीन और आठ, एक होगा दो और पाँच, एक तरफ है दोनों। लिखेंगे तिर्यक, तिर्यक छेदी Rekha के, तिर्यक छेदी Rekha के एक तरफ बने अंतःकोण, अंदर वाला में सिर्फ देखना है, तो कोण तीन है और कोण आठ है, और एक कोण दो है और एक कोण पाँच है। ये हमारा आंसर। ठीक है, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन देखेंगे। अब तीन प्रश्न को मैंने लिख रखा है, ठीक है। आइए ये देखिए, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संलग्न आकृति में P समांतर है Q, तो अज्ञात कोण का मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर E F A B C D सबका मान ज्ञात करना है और ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, थोड़ा ध्यान आपको देना होगा, ठीक है। हाँ, उससे पहले ना मैं आपको बताता हूँ कि एक आप लोग ये नहीं पढ़े हैं, ठीक है ना, कि जब दो लाइन है एक प्रतिच्छेद करता है तो ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये क्या होता है पता है क्या है इसका नाम, मतलब जानते हो नहीं जानते हो? इसको बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट, यानी ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण होता है। क्या होता है? ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण। ये देखो, ये और ये बराबर होता है और ये वाला ये बराबर होता है। ये ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण, ये वाला और ये वाला बराबर होता है, मतलब आमने सामने वाला, ये वाला और ये वाला ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण क्या होता है? बराबर होता है। इसको आप जानो, ठीक है ना। आइए इसमें उसका यूज भी है, तो मेरे को तो देखो इसको पता है, ये वाला पता नहीं है, ठीक है।
और ई नहीं पता है, एफ नहीं पता है, ए नहीं पता है, बी नहीं पता है, डी नहीं पता है, सी नहीं पता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ ना, यहाँ से एक अपना रूल लगाएंगे। रूल क्या है भाई, पहले तो आपको पता है कि ये जो लाइन जो बना है ना, एक तिर्यक छेदी Rekha है, प्रतिच्छेद कर रही है। तो इस बात को हम लिख देते हैं कि जो हमें इस प्रश्न में दिया है वो क्या क्या दिया है। दिया है कि P और Q क्या है, दोनों समानांतर है, PQ समानांतर, और क्या दिया इसमें, PQ समानांतर है और यहाँ पर एक तिर्यक छेदी Rekha है और ये एक एक तिर्यक छेदी तिर्यक छेदी Rekha द्वारा तिर्यक छेदी Rekha द्वारा प्रतिच्छेदित होते हैं, ठीक है। यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रही है ऐसा भी लिख सकते हो, ठीक है। मेन आपका आप चलो स्टार्ट होता है। सबसे पहले देखो, मैं यहाँ देख रहा हूँ, ये देखो एक यहाँ पर ये लाइन है, है ना, और इस पर एक लाइन यहाँ पर कट कर रही है। तो पता है यहाँ पर एक रैखिक युग्म बन रहा है, आपको पता होगा या नहीं पता होगा आपको बता देता हूँ, ठीक है। रैखिक युग्म का मतलब क्या है, ऐसे एक लाइन है और इस पर एक लाइन यहाँ पर आ गई, तो इन दोनों का जो कोण बना है, जो कोण जो बना है, इन दोनों कोणों का जो योग होता है ये 180 डिग्री होता है। तो जस्ट ऐसे देखो तो यदि मैं इस फिगर को ऐसे कर लेता हूँ, ये लाइन है और इस लाइन पर ये लाइन आई है, तो इन दोनों का योग क्या होगा, 180। यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं कि 125 और प्लस ई, दोनों का सम क्या हो जाएगा, 180। तो यहाँ से ई बराबर करेंगे तो 180 और ये प्लस कर जाएगा तो माइनस। यहाँ से देखो 180 में से 125 जाएगा तो 55 डिग्री आ जाएगा। देखो हम ई का मान निकाल लिए। अब जैसे मैंने ई का मान निकाल लिया तो आपको पता है कि ये ऊर्ध्वाधर समूह कोण है, है ना, दोनों क्या होता है, बराबर होता है, जितने का ई उतना ही का एफ भी हो जाएगा। तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ कि ई बराबर एफ, ई है 55 तो एफ भी 55 हो गया, ठीक है। ये समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें ए बी सी डी का मान निकालना है। अब ए बी सी डी का मान निकालना है तो कैसे निकालोगे, देखो हमें पता लगा कि ए 55 डिग्री है, और ये भी कितना है, पचपन डिग्री है। अब हम इस फिगर को ऐसे देखते हैं, यहाँ पर एक लाइन गई है और एक यहाँ पर लाइन गई है। आपको पता है कि ये और ये दोनों क्या है, एकांतर कोण है, अंतः एकांतर कोण। तो जितने का ये होता है उतना ही का ये भी होता है, क्योंकि दोनों अंतः एकांतर कोण क्या होता है, बराबर होता है। जितने का एफ उतना ही का ए भी हो जाएगा। ठीक है, तो लिखेंगे यहाँ ए बराबर एफ, एफ है पचपन, तो ए भी पचपन हो जाएगा। क्यों हुआ, क्योंकि एकांतर कोण है। लिख देंगे यहाँ पर एकांतर कोण के वजह से दोनों बराबर हो गया। ठीक है, तो ए भी पचपन आ गया। यहाँ लिख देंगे ए बराबर पचपन डिग्री। अब देखो ए पचपन है तो सी भी कितना होगा, पचपन होगा, क्योंकि ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण है, है ना, ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण है। लिख देंगे यहाँ पर भी कंडीशन लिखेंगे भाई कि जितना का ई उतना का एफ। ये क्यों हुआ, क्योंकि ऊर्ध्वाधर हुआ है ना, ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण, सम्मुख कोण। ये लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि कोई पूछ देगा क्यों हुआ है, इसके वजह से। तो यहाँ भी लिख लेंगे, आ, क्या लिखेंगे भाई, ए का मान हमने पचपन डिग्री निकाल दिया तो सी का भी मान लिख देंगे पचपन डिग्री, ये भी ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण। ठीक है, अब चलो, अब हमें डी और बी का मान निकालना है। हमें पता है इसका जो मान है ये पचपन डिग्री आया है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हमें भी पता होना चाहिए कि जब ये लाइन देखो, कहाँ से मैं कर दूँ, हाँ ऐसे करता हूँ, कैसे, ऐसे नहीं होगा। मैं क्या करता हूँ कि ए और बी का सम करता हूँ। ठीक है, यहाँ पर ऐसे कर लेता हूँ। देखो ये लाइन है, है ना, और इस लाइन पर ये Rekha आ रही है, तो यहाँ पर दो कोण बन रहा है, तो दोनों का कोणों का सम कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी, यानी ए प्लस बी बराबर एक सौ अस्सी होना चाहिए। क्यों, क्योंकि रैखिक युग्म में है। ये कंडीशन लिख लेंगे, रैखिक युग्म में से ये हो रहा है। तो ए तो हम ला, लाए हैं ना पहले से पचपन, तो पचपन हो गया प्लस बी बराबर एक सौ अस्सी, तो बी बराबर करेंगे तो एक सौ अस्सी ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, कितना जाएगा बी बराबर, यह जाएगा एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस डिग्री। ठीक है, अब बी एक सौ पच्चीस आ गया, बी एक सौ पच्चीस तो डी भी कितना एक सौ पच्चीस, लिख देंगे कि डी भी एक सौ पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि दोनों बराबर है, ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण। तो लास्ट में लिख लेंगे अतः ए बराबर पचपन डिग्री, बी बराबर एक सौ पच्चीस डिग्री, सी बराबर पचपन डिग्री और डी बराबर, डी का मान कितना लाए हो, एक सौ पच्चीस डिग्री।
ठीक है, और ई बराबर भी पचपन डिग्री और एफ बराबर भी पचपन डिग्री, सबका आ गया। देखो कितना आसान है, ठीक है। तो प्रश्न संख्या तीन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब चार नंबर देखते हैं। चार क्या है, यदि एल समानांतर एम है तो निम्नलिखित आकृतियों में प्रत्येक का एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए पहला प्रश्न है, इसमें और हमारा दो प्रश्न है, ठीक है। इसमें क्या करना है, एक्स का मान ज्ञात करना है। तो देखो तो सबसे पहले यहाँ पर ये कोण और ये कोण ऊर्ध्वाधर कोण है, जितने का ये होगा उतना ही का ये भी होगा, होगा ना। आपको पता है कि एक ही तरफ तिर्यक छेदी Rekha में एक ही तरफ बने कोण का सम क्या होता है, एक सौ अस्सी। तो यहाँ पर क्या कर देंगे, एक्स प्लस एक सौ दस दोनों को जोड़ेंगे एक सौ अस्सी के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स बराबर करेंगे तो एक सौ अस्सी ये प्लस कर जाएगा तो माइनस, यानी एक्स का मान आ जाएगा सत्तर डिग्री। ये निकल गया, यही तो बोला है कि एक्स का मान निकाल करके दिखाइए, हो गया। चलिए इसका दूसरा प्रश्न देखिए क्या है। दूसरा प्रश्न, ये दो समांतर Rekha है जिसका नाम एल और एम है और एक तिर्यक छेदी Rekha है जिसका नाम टी है। ये दिया है एक्स और ये दिया है टू एक्स। ये तो बहुत सिंपल है, आपको पता है कि एक ही तरफ बने दोनों कोणों का एक सौ अस्सी हो तो एक्स प्लस टू एक्स बराबर एक सौ अस्सी, और हमें एक्स का मान निकालना है, इनको जोड़ेंगे तो थ्री एक्स बराबर एक सौ अस्सी, एक्स बराबर करेंगे तो एक सौ अस्सी बटा तीन कटा देंगे छः जीरो, यानी एक्स का मान हमारा साठ डिग्री आ गया, ठीक है। चलिए तीसरा देखिए, तीसरा है ये है एल और ये है एम, ये ए है और ये बी है, ठीक है। ये है एक सौ दस डिग्री और ये है एक्स डिग्री, ठीक है। देखिए तीसरा है, ये है एक सौ दस डिग्री, ये अस्सी डिग्री और एक्स डिग्री। तो यहाँ पर हम एक्स का मान निकालना चाहते हैं, तो देखिए यहाँ पर क्या है कि ये एक Rekha है, ठीक है। तो यहाँ पर ये है एक सौ दस और बीच वाला कोण नहीं दिया है और तीसरा कोण दिया है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बताओ, संगत कोण बोलते हैं। तो संगत कोण से ये वाला और ये वाला क्या होता है, बराबर होता है। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ दस डिग्री, ये जितना होगा उतना ही हो जाएगा, ठीक है। संगत कोण के हिसाब से यहाँ पर लिख भी देंगे संगत कोण।
चार नंबर कंप्लीट, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है ना? चलिए पाँच नंबर देखते हैं। पाँच नंबर प्रश्न लिख करके रखे हुए हैं। ये देखिए, दी हुई आकृति में दो कोणों का युग्म, दो कोणों का भुजा समानांतर है। देखो ये और ये, ये और ये। यदि ए बी सी सत्तर डिग्री, ए बी सी ये सत्तर डिग्री है तो डी जी सी ज्ञात करना है आपको। बहुत ही आसान है डी जी सी ज्ञात करना। सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो दिया है ना उसको लिख लेंगे। दो प्रश्न है, पहला प्रश्न क्या क्या दिया है उसको लिखते हैं। दिया है ए बी समानांतर है डी ई, ए बी समानांतर है डी ई, और, और ये जो बी सी है ना, बी सी एक इन दोनों के लिए क्या है, एक तिर्यक Rekha काम कर रही है, और बी सी, बी सी एक तिर्यक छेदी, तिर्यक छेदी Rekha है तथा यहाँ से कोण ए बी सी जो दिया है ना वो सत्तर डिग्री दिया हुआ है। ठीक है, तो अब देखिए तो यहाँ पर ए बी सी ये वाला कोण, ठीक है, और डी जी सी और ये वाला कोण, ठीक है, ये दोनों क्या है, संगत कोण है। कैसे भाई, कि एक कोण और एक कोण छोड़ के बाद तीसरा कोण आ रहा है, ये क्या होता है, संगत होता है। तो मैं बोल सकता हूँ कि कोण ए बी सी बराबर हो जाएगा डी जी सी के, डी जी सी के, क्योंकि दोनों क्या है, बराबर है। क्यों बराबर है, संगत कोण, संगत कोण है, और संगत कोण क्या होता है, बराबर होता है। तो ए बी सी सत्तर डिग्री है तो यहाँ से डी जी सी कितना हो जाएगा, सत्तर डिग्री। ये हमारा आंसर। ठीक है, चलिए इसका दूसरा देखिए, दूसरा में क्या दिया है उसको लिखेंगे। दिया है इस बार हमें डी ई एफ निकालना है, डी ई ये वाला कोण निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हमें क्या है, जो बी सी पैरेलल है ई एफ के, लिखेंगे। दिया इसमें कि बी सी पैरेलल है यानी समानांतर है ई एफ के, और इसमें डी ई क्या कर रहा है, तिर्यक छेदी Rekha, डी ई एक, डी ई एक तिर्यक छेदी तिर्यक छेदी Rekha है, ठीक है। साथ में हमें ये डी जी सी क्या है, सत्तर डिग्री लाया हो ना, ये हमें दिया हुआ है, पहले प्रश्न में मैंने बना करके रखा है इसको, सत्तर डिग्री है। तो अब मैं क्या करता हूँ, देखो ये कोण और एक कोण छोड़ने के बाद ये तीसरा कोण, ये सब क्या है, संगत कोण है, ये जितने का होगा उतना ही का भी होगा। तो पहले तो लिखेंगे एंगल डी जी सी बराबर हो जाएगा एंगल डी ई एफ के, क्योंकि दोनों क्या है, डी ई एफ और डी जी सी संगत कोण हो गया। क्यों बराबर है भाई, संगत कोण। तो यहाँ से कोण डी ई एफ का जो मान हो जाएगा वो सत्तर डिग्री हो जाएगा, ठीक है। पाँच नंबर प्रश्न जो था ना हमारा कंप्लीट। अब हम छः नंबर देखेंगे। छः नंबर क्या है, देखिए नीचे दी हुई आकृतियों में निर्णय लीजिए क्या एल एम समानांतर है। समानांतर कब होगा, जब इन दोनों का योग एक सौ अस्सी होगा, ठीक है। तो जोड़ करके देखते हैं इसको, एक सौ छब्बीस डिग्री और प्लस चौवालीस डिग्री, दोनों को जोड़ेंगे एक सौ सत्तर डिग्री आएगा। एक सौ सत्तर डिग्री एक सौ अस्सी हुआ, क्योंकि समानांतर तभी बोल सकते हैं जब दोनों का सम एक सौ अस्सी हो, तो नहीं हुआ ना, तो बोलेंगे यह समानांतर नहीं है, समानांतर नहीं है, बस हो गया, ठीक है। चलिए इसका दूसरा प्रश्न देखिए, इसमें चार प्रश्न हैं, ठीक है। इसका दूसरा प्रश्न है, ये है पचहत्तर डिग्री और ये भी है पचहत्तर डिग्री, इसका नाम एन, इसका एल और इसका एम। अब इसको हमें देखना है, तो सबसे पहले देखो, हम पहले देख रहे हैं कि एक तरफ कोण आना चाहिए था, ये वाला कोण और ये वाला कोण ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण है, ये पचहत्तर का तो ये भी पचहत्तर का। अब एक तरफ दो बने कोण है ना, इन दोनों का सम कर देंगे, पचहत्तर और प्लस पचहत्तर, दोनों को जोड़ेंगे एक सौ पचास डिग्री, ये भी नहीं हुआ, लिखेंगे यह समानांतर नहीं है, समानांतर नहीं है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न क्या है, ये है संतावन डिग्री और ये है 123 डिग्री। तो देखो ये ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण है, ये जितने का उतना ही का ये भी होगा। तो मैं बोल सकता हूँ दोनों कोणों का योग करेंगे 123 डिग्री और प्लस संतावन डिग्री, दोनों को जोड़ेंगे 180 डिग्री हो जाएगा। 180 आ गया तो बोलेंगे समांतर है या समानांतर है। ठीक है, चलिए चार नंबर, चार नंबर है ये अंठावन डिग्री और ये बहत्तर डिग्री। ठीक है, इसका नाम एन, इसका एल, इसका एम। अब देखो तो ये जितने का होगा उतना ही का ये भी होगा। दोनों क्या हो गया, अंदर वाला कोण, दोनों अंदर कोण को जोड़ेंगे तो 180 आना चाहिए। दोनों को जोड़ेंगे कितना होगा, ये अंठानवे और बहत्तर, एक सौ अस्सी तो नहीं हो सकता, 170 होगा। नहीं हुआ तो बोलेंगे यह समानांतर नहीं है, समानांतर नहीं है। ये हमारा आंसर। मैं उम्मीद करता हूँ Prashnavali 5.2 आपको समझ में आ गया होगा। आसान है, बस थोड़ा समझना है आप लोग को। ठीक है, थैंक यू सो मच.